Hey guys, good evening, welcome to use of time by anupriya anand. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है use of time by anupriya anand में। हर रोज़ सुबह छः बजे मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs और हर रोज़ शाम आठ बजे मोस्ट इंपॉर्टेंट general awareness की क्लास होती है use of time by anupriya anand में। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। राइट साइड में लिखा होगा रेड कलर में सब्सक्राइब, आप उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। उससे क्या होगा कि आपको मेरे द्वारा डाली गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी, आपको मिल जाएगी। तो चलिए समय को व्यर्थ ना करते हुए वीडियो की ओर चलते हैं। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो use of time by anupriya anand को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।
देखिए सवाल नंबर एक, क्वेश्चन नंबर वन, जो पदार्थ जल के संपर्क में आने पर तत्काल कोलाइडी विलयन बना लेता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन देखिएगा, एक बाह्य कोलाइड, ऑप्शन दो सहचारी कोलाइड, ऑप्शन तीन जल विरागी कोलाइड या ऑप्शन नंबर चार जलरागी कोलाइड। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ, जलरागी कोलाइड। जब जो पदार्थ जल के संपर्क में आने पर तत्काल कोलाइडी विलयन बना लेता है उसे जलरागी कोलाइड कहते हैं, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर दो, ध्यान से देखिए। बाह्य अंतरिक्ष में किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देगा कैसा? ऑप्शन देखिएगा, एक सफेद, दो काला, ऑप्शन नंबर थ्री नीला, ऑप्शन नंबर फोर लाल। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, जी हाँ, ऑप्शन नंबर टू काला। बाह्य अंतरिक्ष में किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देगा? ब्लैक दिखाई देगा, काला दिखाई देगा, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर थ्री, ध्यान से देखिए। अबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए निम्नलिखित में से किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए? ऑप्शन देखिएगा, एक सिलेंडरी लेंस, ऑप्शन दो अवतल लेंस, ऑप्शन नंबर तीन उत्तल लेंस या ऑप्शन नंबर चार द्विफोकसी लेंस। कहा गया है कि अबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ, सिलेंडरी लेंस का प्रयोग करना चाहिए। अबिंदुकता का दोष को दूर करने के लिए सिलेंडर लेंस का प्रयोग होता है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर चार, ध्यान से देखिए। इलेक्ट्रॉन की खोज की थी किसने? ऑप्शन देखिएगा, एक अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने, ऑप्शन दो मैक्स प्लैंक ने, ऑप्शन तीन जोसेफ थॉम्सन ने, ऑप्शन नंबर चार एल्बर्ट आइंस्टीन ने आइंस्टीन ने। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, जोम्स जोसेफ थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर पाँच, ध्यान से देखिए क्या कहता है। पहले ताप पहले तापयनिक वाल्व का आविष्कार किया था किसने? ऑप्शन देखिएगा, एक थॉमस एडिसन ने, ऑप्शन दो रिचर्ड्स ने, ऑप्शन तीन जे ए फ्लेमिंग ने, ऑप्शन नंबर चार लीड फॉरेस्ट्स ने। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, जे ए फ्लेमिंग ने पहले ताप पहले तापयनिक वाल्व का आविष्कार किया था जे ए फ्लेमिंग ने, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
सवाल नंबर छः, ध्यान से देखिए। दांतों के अध्ययन में सब अध्ययन में संबंधित विज्ञान है कौन सा? ऑप्शन देखिएगा एक ओडोंटोलॉजी, ऑप्शन तीन आर्थिनोलॉजी, ऑप्शन ऑप्शन नंबर दो आर्थिनोलॉजी या ऑप्शन नंबर तीन फिनोलॉजी या फिर ऑप्शन नंबर चार कॉस्मोलॉजी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। जी हाँ, ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर है ओडोंटोलॉजी। दांतों के अध्ययन से संबंधित विज्ञान है ओडोंटोलॉजी, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सेवन, ध्यान से देखिए। फॉर्मेली फॉर्मेल्डिहाइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को गर्म करने पर हम क्या पाते हैं? ऑप्शन देखिएगा, एक एसिटिलीन, दो मिथे मिथिल अल्कोहल, ऑप्शन नंबर तीन मिथिल या ऑप्शन नंबर चार एथिल फॉर्मेट। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा option number four, question option number चार सही है, एथिल फॉर्मेट, याद रखना है। अगले प्रश्न कर चलते हैं, सवाल नंबर आठ, ध्यान से देखिए। ग्लूकोज और फ्रुक्टोज किस एंजाइम की उपस्थिति में अल्कोहल में परिवर्तित होते हैं? ऑप्शन देखिएगा, एक डायास्टेज, ऑप्शन दो माल्टेज, ऑप्शन तीन इन्वर्टेज या ऑप्शन नंबर चार जाइमेज। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ जाइमेज, याद रखना है। ग्लूकोज और फ्रुक्टोज किस एंजाइम की उपस्थिति में अल्कोहल में परिवर्तित होते हैं? तो जाइमेज की उपस्थिति में, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नाइन, ध्यान से देखिए। बुरादा इस्तेमाल करके निम्नलिखित में से किस अम्ल का निर्माण किया जाता है? ऑप्शन देखिएगा, एक ऑक्सैलिक अम्ल, ऑप्शन दो सिट्रिक अम्ल, ऑप्शन तीन एसिटिक अम्ल या ऑप्शन नंबर चार ब्यूट्रिक अम्ल। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ ऑक्सैलिक एसिड, ऑक्सैलिक अम्ल। बुरादा इस्तेमाल करके निम्नलिखित में से किस अम्ल का निर्माण किया जाता है? तो ऑक्सैलिक अम्ल का, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर दस, ध्यान से देखिए। अंतरंग अंगों का अध्ययन है क्या? ऑप्शन देखिएगा, एक एंजियोलॉजी, ऑप्शन दो ओलॉजी, ऑप्शन तीन एंथोलॉजी, ऑप्शन नंबर चार स्पेंकोनोलॉजी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ एंजियोलॉजी। अंतरंग अंगों का अध्ययन है एंजियोलॉजी, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर इलेवन, ध्यान से देखिए। इलाहाबाद के स्तंभ में किसकी उपलब्धियां उत्कर्णीय है उत्कीर्ण है? ऑप्शन देखिएगा, एक चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन दो समुद्रगुप्त, ऑप्शन तीन विक्रमादित्य या ऑप्शन नंबर चार स्कंदगुप्त। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ समुद्रगुप्त। कहा गया है कि इलाहाबाद के स्तंभ में किसकी उपलब्धियां उत्कीर्णीय है? तो समुद्रगुप्त की, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ध्यान से देखिए। सरदार वल्लभ भाई पटेल की तुलना निम्नलिखित में से की जाती है।
किसके? देखिएगा ऑप्शन नंबर एक माजिनी, दो कैवूर, तीन गैरीबॉल्डी या चार बिस्मार्क। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा बिस्मार्क, यानी कि ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर तेरह ध्यान से देखिए। कालाबाजारी और जमाखोरी को नियंत्रित करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा आदेश नहीं दिया गया था? ऑप्शन देखिएगा, एक भूराजस्व जिन्स में लिया गया लिया जाए। ऑप्शन दो किसान अपनी कटी हुई फसल को खेत में ही बेचे। ऑप्शन तीन व्यापारी सभी वस्तुएं खुले में बेचे। या ऑप्शन नंबर चार खुतों और मज, मजदूरों को और मजदूरों को विशेषाधिकार दिया जाए। तो दोस्तों देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। जी हाँ, ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर चौदह ध्यान से देखिए। कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित जैविक की शाखा को कहते हैं क्या? ऑप्शन देखिएगा, एक साइटोलॉजी, ऑप्शन तीन histology, option number sorry option दो हिस्टोलॉजी, ऑप्शन नंबर तीन साइकोलॉजी, ऑप्शन नंबर चार फिजियोलॉजी। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ साइटोलॉजी। कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित जैविक की शाखा को कहते हैं साइटोलॉजी, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सवाल नंबर पंद्रह ध्यान से देखिए। विलुप्त प्रणाली विलुप्त प्राणियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑप्शन देखिएगा, एक हेर्पेटोलॉजी, ऑप्शन दो अर्निथोलॉजी, ऑप्शन नंबर तीन जियोलॉजी, ऑप्शन नंबर चार पोलियोन्टोलॉजी। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ पोलियोन्टोलॉजी। विलुप्त प्राणियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पोलियोन्टोलॉजी। फ्रेंड्स अगर आप पिछली वीडियो को मिस कर चुके हो और देखना चाहते हो तो आई बटन पे चेक कर सकते हो और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। ओके, देखिए सवाल नंबर सोलह, नींद ना आने के लिए प्रयुक्त डॉक्टरी शब्द है। ऑप्शन देखिएगा, एक सोमनेबुलिज्म, सोमनेबुलिज्म, ऑप्शन दो इंसोम्निया, ऑप्शन तीन हेलुसिनेशन या ऑप्शन नंबर चार निक्टिन्यूरिया। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ इंसोमी इंसोमनिया, याद रखना है। नींद ना आने के लिए प्रयुक्त डॉक्टरी शब्द है क्या? तो इंसोम्निया, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर सत्रह, ध्यान से देखिए। यक्ष्मा रोग पैदा करने वाला कारक है क्या? ऑप्शन देखिएगा, एक माइकोबैक्टीरियम, ऑप्शन दो एस्परजिलम जिलस, ऑप्शन तीन रैब्डोवायरस या रैब्डोवायरस या ऑप्शन नंबर चार एच आई वी। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जी हाँ माइकोबैक्टीरियम। यक्ष्मा रोग पैदा करने वाला कारक है माइकोबैक्टीरियम, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर अठारह, ध्यान से देखिए। मनुष्य की लार में पाया जाने वाला एंजाइम है क्या? ऑप्शन देखिएगा, एक पेप्सिन, दो रेनिन, तीन एमिलेस या चार ट्रिप्सिन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ एमिलेस, याद रखना है। मनुष्य के लार में पाया जाने वाला एंजाइम है एमिलेस, याद रखें। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ध्यान से देखिए।
रुधिर कैंसर कर दूर नाम दूसरा नाम है, रुधिर कैंसर का दूसरा नाम है। ऑप्शन देखिएगा क्या, एक एनीमिया, दो पॉलीसाइथीमिया या ऑप्शन नंबर तीन ल्यूकोपीनिया या ऑप्शन नंबर चार ल्यूकीमिया। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ल्यूकीमिया, यानी कि ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर फोर सही आंसर है ल्यूकीमिया। रुधिर कैंसर का दूसरा नाम है ल्यूकीमिया, याद रखें। अगले प्रश्न पर चलते हैं, सवाल नंबर बीस, ध्यान से देखिए। फ्रेंड्स पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हो और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, रेड कलर में लिखा होगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे द्वारा डाली गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कितना इन्फॉर्मेटिव लग रहा है। इसमें डेली टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस की general awareness की क्लास होती है हर रोज शाम आठ बजे और most important top selected questions current affair की क्लास होती है सुबह छः बजे। Use of time by anupriya anand से आप जुड़े रहें। किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो use of time by anupriya anand से जुड़ जाएं, क्योंकि टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस आपको यहीं पे मिलेंगे। तो चलिए देखिए सवाल नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मॉर्ले मिंटो सुधारों द्वारा किस समुदाय के लिए आरक्षित किए गए थे? ऑप्शन देखिएगा, एक यहूदी, दो मुसलमान, तीन ईसाई या चार सिख। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ मुसलमान। मॉर्ले मिंटो सुधारों द्वारा किस समुदाय के लिए आरक्षित किए गए थे? तो मुसलमान, याद रखना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, सवाल नंबर इक्कीस, ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, दसवीं योजना का लक्ष्य दो हज़ार सात तक निर्धनता अनुपात को घटाकर कित-, कर, कितना करने का है? ऑप्शन देखिएगा, एक दस प्रतिशत, दो तीस प्रतिशत, तीन बीस प्रतिशत या चार पाँच प्रतिशत। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ ट्वेंटी परसेंट, बीस प्रतिशत। दसवीं योजना का लक्ष्य दो हज़ार सात तक निर्धा-, निर्धनता अनुपात को घटाकर कितना करने का है? तो ट्वेंटी परसेंट, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर बाईस, ध्यान से देखिए, बैंकिंग लेन देन में ई सी एस का क्या अर्थ है? ऑप्शन देखिएगा, एक एक्सेस क्रेडिट सुपरवाइजर, ऑप्शन दो एक्स्ट्रा कैश स्टेटस, ऑप्शन तीन एक्सचेंज क्लियरिंग स्टैंडर्ड्स या ऑप्शन नंबर चार इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस, याद रखना है। बैंकिंग लेन देन में ई सी एस का क्या अर्थ है? इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस, याद रखें। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर तेईस, ध्यान से देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन देखिएगा, एक लावा और मैग्मा दोनों में गैस होती है, ऑप्शन दो ना तो लावा में गैस होती है और ना ही मैग्मा में, ऑप्शन तीन मैग्मा में गैस होती है किंतु लावा में नहीं, या ऑप्शन नंबर चार लावा में गैस होती है किंतु मैग्मा में नहीं। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ ना तो लावा में गैस होती है और ना ही मैग्मा में, याद रखना है, ये कथन सही है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ध्यान से देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक अवसादी सेल का उदाहरण है? ऑप्शन देखिएगा, एक लोएस, दो बेसाल्ट, तीन ग्रेनाइट या चार गेब्रो। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ लोएस। कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अवसादी सेल का उदाहरण है? तो लोएस, याद रखें। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर पच्चीस, ध्यान से देखिए। माइका निम्नलिखित सेलों के कौन से एक युग्म में पाया जाता है? ऑप्शन देखिएगा, एक सेल्ट बालू पत्थर, ऑप्शन दो सिस्ट नाइस, या ऑप्शन नंबर तीन चूना पत्थर बालू पत्थर, ऑप्शन नंबर चार सेल चूना पत्थर। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ सिस्ट नाइस, याद रखें। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर छब्बीस, ध्यान से देखिए। मोहोरोविसिक और सातत्य अलग करता है किसको? ऑप्शन देखिएगा, एक बाह्य क्रोड और मेंटल को, ऑप्शन दो आंतरिक और बाह्य क्रोड को, ऑप्शन तीन सीमा और नीफे को, या ऑप्शन नंबर चार प्रॉपर्टी और मेंटल को। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ प्रॉपर्टी और मेंटल को मोहोरोविसिक सातत्य अलग करता है प्रॉपर्टी और मेंटल को, याद रखें। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर सत्ताईस, ध्यान से देखिए। कार्टेल का रूप है क्या? ऑप्शन देखिएगा, एक दुर्भिंसाधिपूर्ण अल्पाधिकार का, ऑप्शन दो दुर्भिंसा दुर्भिन दुर्भिसंधि रहित अल्पाधिकार का, या ऑप्शन नंबर तीन एकाधिकार का, या ऑप्शन नंबर चार एकाधिकार प्रतियोगिता का। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ एकाधिकार का। कार्टेल एक का रूप है एकाधिकार का, याद रखें। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर अट्ठाईस, ध्यान से देखिए। यह किसने कहा कि राष्ट्रीय आय वस्तुओं तथा सेवाओं का संग्रह है जिसे मुद्रा के रूप में मापकर सामान्य आधार में परिवर्तित कर दिया जाता है? ऑप्शन देखिएगा, एक सैमुअल्सन, ऑप्शन दो कुजनेट्स, ऑप्शन तीन हिक्स, या ऑप्शन नंबर चार पिगू। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ कुजनेट्स, याद रखना है। यह किसने कहा कि राष्ट्रीय आय वस्तुओं तथा सेवाओं का संग्रह है जिसे मुद्रा के रूप में माप कर सामान्य अधिकार में परिवर्तित कर दिया जाता है? कुजने कुजनेट्स ने, याद रखें। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर उनतीस, ध्यान से देखिए। भारत की दो हज़ार एक की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाली जनसंख्या का प्रतिशत है कितना? ऑप्शन देखिएगा, एक सत्तर प्रतिशत, ऑप्शन दो बहत्तर प्रतिशत, ऑप्शन तीन चौहत्तर प्रतिशत, या ऑप्शन नंबर चार अस्सी प्रतिशत। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ सेवेंटी टू परसेंट, याद रखना है। भारत की दो हज़ार एक की जनगणना की रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाली जनसंख्या का प्रतिशत बहत्तर है, याद रखें। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर तीस, ये हमारा अंतिम प्रश्न है। किसी वस्तु का पूंजी तथा उत्पादन का अनुपात किसका माप है? ऑप्शन देखिएगा, उसके प्रति इकाई उत्पादन लागत, ऑप्शन दो उत्पादन के प्रति इकाई में निविष्ट पूंजी की राशि, ऑप्शन तीन पूंजी का मूल्यह्रास तथा उत्पादन की मात्रा का अनुपात, या ऑप्शन नंबर चार लगी हुई कार्यशील पूंजी तथा उत्पादन की मात्रा का अनुपात। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या होगा? फ्रेंड्स मैं फिर से कह रही हूँ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया आप ध्यान से देखिए, रेड साइड में लिखा होगा, राइट साइड में लिखा होगा रेड कलर में Subscribe, आप उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। उससे क्या होगा कि मेरे द्वारा डाली गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और बेल आइकन को दबा लीजिए और आई बटन पे पिछले वीडियो को आप जस्ट पिछले वाली वीडियो को आप देख सकते हैं। और डेली सुबह छः बजे मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, हर रोज़ शाम आठ बजे मोस्ट इंपॉर्टेंट general awareness की क्लास होती है। तो use of time by anupriya anand से आप जुड़े रहें। Thank you friends, thanks for watching my video. आप डेली वीडियो में बने रहें और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसमें टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। तो फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा ध्यान से देखिए। फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, उत्पादन के प्रति इकाई में निविष्ट पूंजी का राशि। याद रखें, कहा गया कि किसी वस्तु का पूंजी तथा उत्पादन का अनुपात किसका माप है, तो उत्पादन के प्रति इकाई में निविष्ट पूंजी का राशि। ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you friends.